Bollywood actor Sushant Singh Rajput अब सिर्फ हमारी सुनहरी यादों में है। उनकी मौत के मामले में पुलिस की जांच चल रही है। Patna में सुशांत के पिता से मिलने और दुख की इस घड़ी में उनका साथ देने के लिए कई लोग पहुंच रहे हैं। सोमवार को दिग्गज एक्टर Shekhar Suman और सुशांत के प्रोड्यूसर दोस्त संदीप सिंह भी Patna पहुंचे थे। दोनों सुशांत के घर गए और उनके पिता केके सिंह से मुलाकात की। Shekhar Suman लगातार ये कह रहे हैं कि Sushant Singh Rajput ने आत्महत्या नहीं की, बल्कि उनका मर्डर हुआ है। सोमवार को जब वह सुशांत के पिता से मिले तो उनसे भी जस्टिस फॉर सुशांत फोरम से जुड़ने की अपील की। Shekhar Suman की इस मुलाकात की तस्वीरें और वीडियोस सामने आई हैं। Shekhar Suman ने सुशांत मामले में सीबीआई जांच की मांग की है। Patna में Shekhar Suman ने सुशांत के घर के बाहर मौजूद मीडिया से भी बात की और कहा कि यह सब जितना दिख रहा है उससे कहीं बड़ा है।
यहाँ पर आया हूँ क्योंकि कोरोना के बावजूद बहुत लोगों ने कहा कि अभी जाना सही नहीं है, पर मुझे ऐसा लगा कि ऐसे वक्त में ये सब नहीं देखा जाता। और मैंने एक मुहिम शुरू की है अपने आप ही सोशल मीडिया पर, जिसका नाम है जस्टिस फॉर सुशांत फोरम। उसमें लाखों लोग जुड़ गए हैं और हम सबकी एक यही मांग है कि जो हुआ है और जो दिखाई दे रहा है, जो आंखों को दिखाई दे रहा है, उससे कहीं कुछ ज़्यादा प्रतीत होता है।
केके सिंह से मुलाकात के बाद Shekhar Suman ने यह भी बताया कि बेटे को खोने के गम में सुशांत के पिता सदमे में हैं। Shekhar Suman ने कहा कि उन्होंने दर्द बांटने की कोशिश की। जब मुलाकात हुई तो कुछ देर सभी शांत बैठे रहे। सामने सुशांत की मुस्कुराहट भरी तस्वीर थी और सब उसे निहार रहे थे। Shekhar Suman कहते हैं, हम सभी गहरे सदमे में हैं। मुझे लगता है कि दुख जताने का सबसे अच्छा तरीका चुप्पी ही है। इससे पहले Shekhar Suman ने नवभारत टाइम्स से एक्सक्लूसिव बातचीत की थी। इसमें उन्होंने कहा था कि सुशांत जैसा इंसान खुदकुशी कर ही नहीं सकता। जो इंसान दोस्तों के साथ पार्टी कर रहा हो, सुबह उठकर जूस पी रहा हो, प्ले स्टेशन पर गेम खेल रहा हो, उसके मन में भला सुसाइड जैसी बात कैसे आ सकती है। सुशांत डिप्रेशन में थे, यह बात सामने आ चुकी है। पुलिस भी डिप्रेशन के कारण का पता लगाने में जुटी हुई है। वहीं इस बीच Shekhar Suman ने नवभारत टाइम्स से अपनी एक्सक्लूसिव बातचीत में कहा था कि सुशांत ने जब काई पोछे से फिल्मों में डेब्यू किया था तो उन्हें कोई अवार्ड नहीं मिला। सुशांत के केस को इस तरह हड़बड़ी में, जल्दबाजी में तेजी से बंद कर देने से शक की सुई और गहरी होती जाती है। अब इस मामले में चाहे कोई कुछ भी बोले, मैं चुप नहीं रहूंगा। Sushant Singh Rajput की मौत के बाद Shekhar Suman ने इससे जुड़ा अपना दर्द भी बयां किया था। उन्होंने बताया था कि जब उनके बेटे अध्ययन सुमन डिप्रेशन में थे तब उन्होंने भी एक बार सुसाइड की बात की थी। बेटे को डिप्रेशन में देख खुद Shekhar Suman भी बहुत परेशान थे और वह कहते हैं कि इसलिए सुशांत के पिता और परिवार का दर्द वह अच्छे से समझते हैं। Bureau report, Navbharat Times.